देखो अगला जो टॉपिक है वो है लेंसेज। अगले टॉपिक का नाम क्या है? लेंसेज। दो टाइप के लेंस होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस और एक होता है कॉन्केव लेंस। फिर उसके भी कई टाइप होते हैं, जैसे पहला लेंस कौन सा बताया? कॉन्वेक्स। दूसरा लेंस कौन सा होता है? कॉन्केव। ठीक है। अच्छा, ये जो लेंस है ये होता क्या है वैसे? तो लेंस दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस का कॉम्बिनेशन होता है। अगर दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस को हम कंबाइन कर दें तो उससे जो शेप बनती है उसको हम क्या बोलते हैं? लेंस बोलते हैं। अगर लेंस बीच में से मोटा है, किनारों पे से पतला है, तो उसको कॉन्वेक्स बोला जाएगा। और अगर लेंस बीच में से पतला है और किनारों से मोटा है तो उसको हम क्या बोलेंगे? कॉन्केव लेंस बोलेंगे। फिर इनके क्या-क्या टाइप्स होते हैं? तो ये जो कॉन्वेक्स लेंस है इसके दो टाइप, तीन टाइप होते हैं। एक तो होता है बाई कॉन्वेक्स लेंस, जो दोनों साइड में कॉन्वेक्स टाइप का होगा, इसको क्या बोलेंगे? Bi convex. एक होता है प्लेनो कॉन्वेक्स। प्लेनो कॉन्वेक्स का मतलब है उसकी एक साइड क्या होगी? प्लेन, और एक साइड क्या होनी चाहिए? कॉन्वेक्स। तीसरा जो टाइप है वो है कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस। इस टाइप का लेंस होगा। अब बीच में से मोटा है लेकिन एक साइड कॉन्केव है, एक साइड कॉन्वेक्स है। क्योंकि ये बीच में से मोटा है इसलिए इसको कॉन्वेक्स लेंस की कैटेगरी में रखा जाएगा। ये लाइट रेज को कन्वर्ज करने का काम करेगा। अच्छा, कन्वर्ज, ये जो कॉन्वेक्स लेंस है इसका एक और नाम है कन्वर्जिंग लेंस। क्या बोलते हैं इसको? कन्वर्जिंग लेंस। और ये क्या होता है? ये होता है डाइवर्जिंग। ये क्या है? Diverging lens. तो कन्वर्जिंग लेंस का मतलब है जो लाइट रेज को प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ मोड़ेगा, उस लेंस को हमने क्या नाम दे दिया? कॉन्वेक्स या कन्वर्जिंग लेंस। तीन टाइप के होते हैं, कौन कौन से? बाई कॉन्वेक्स, प्लेनो कॉन्वेक्स और कॉन्केवो कॉन्वेक्स। इसी तरीके से तीन कैटेगरी इसकी होती है कॉन्केव लेंस की। अगर दोनों साइड कॉन्केव टाइप की हैं तब इसको क्या बोलेंगे? बाई कॉन्केव लेंस, है ना। अगर एक साइड प्लेन है और एक साइड कॉन्केव है तो उसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे प्लेनो कॉन्केव लेंस। एक साइड प्लेन हो गया ना इसकी, तो प्लेनो कॉन्केव लेंस। और अगर मान लो कि ये जो लेंस है ये बीच में से पतला है, किनारों पे से मोटा है, लेकिन साथ में क्या है, एक साइड इसकी थोड़ी उभरी हुई दिखाई दे रही है अपन को और एक साइड थोड़ी धसी हुई है, है ना। अब ये देखो, अब ये क्या है, बीच में से पतला और किनारों पे से कंपेरेटिवली मोटा है, एक साइड कॉन्केव है, एक साइड कॉन्वेक्स है। तो इसमें और इसमें क्या फर्क है? तो इसमें किनारे पतले हैं, बीच में से मोटा है। ये क्या है, ये किनारे मोटे हैं, बीच में से पतला है। तो बीच में से पतला है इसलिए इसको क्या बोला कि ये कॉन्केव टाइप का लेंस है। और कौन सा कॉन्केव टाइप का लेंस है? कॉन्वेक्स टाइप का कॉन्केव लेंस है। ये क्या था? ये कॉन्केव टाइप का कॉन्वेक्स लेंस था। है तो कॉन्वेक्स लेंस लेकिन कॉन्केव टाइप का है, तो कॉन्केव आगे लगा दिया, तो कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं। इसको क्या बोलेंगे? कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस। ठीक है, इस तरीके से इनके नाम रखे जाते हैं।
जो कॉन्वेक्स लेंस है वो लाइट रेज को हमेशा कन्वर्ज करेगा, इकट्ठा करने का काम करेगा, प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ मोड़ने का काम करेगा, जबकि जो कॉन्केव लेंस है वो हमेशा लाइट रेज को प्रिंसिपल एक्सिस से दूर करता है, मतलब डाइवर्ज करने का काम करेगा। ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस से रियल इमेज और वर्चुअल इमेज दोनों टाइप की इमेज बनती है। रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में डिफरेंस जानते हो ना? रियल इमेज वो होती है जिसको स्क्रीन पे फॉर्म किया जा सकता है और वो लाइट रेज के एक्चुअल में मिलने की वजह से बनती है। मतलब कि अगर रिफ्लेक्शन या रिफ्लेक्शन के बाद में लाइट रेज एक्चुअल में किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है तो उस पॉइंट, पॉइंट पे बनने वाली इमेज कैसी होगी? रियल इमेज। और अगर उन लाइट रेज को रिफ्लेक्शन या रिफ्लेक्शन के बाद में जो लाइट रेज है उनको अगर बैकट्रेस करने पर वो किसी पॉइंट पे मिलती हुई अपीयर हो रही है तो वहां पे बनने वाली इमेज कौन सी होती है? वर्चुअल इमेज होती है। तो इससे दोनों टाइप की इमेज बनेगी कॉन्वेक्स लेंस से, जबकि जो कॉन्केव लेंस है उससे हमेशा वर्चुअल इमेज बनती है। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस है इनके अंदर, वो हमको याद रखने हैं। अब जब आप लेंसेज को यूज करते हो तो इसके लिए कुछ sign convention और कुछ बेसिक टर्म्स है जो आपको याद रखनी है। हम सिर्फ plano convex lens, plano concave lens और बाई कॉन्वेक्स लेंस और बाई कॉन्केव लेंस के बारे में स्टडी करेंगे। ये जो कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस है ये अपने सिलेबस में नहीं है, तो उसकी अपनी स्टडी नहीं करेंगे। हम सिर्फ पहले वाले जो दो टाइप बताए थे ना आपको अभी, कौन कौन से, एक तो बाई कॉन्वेक्स, एक प्लेनो कॉन्वेक्स, और उसमें कॉन्केव में कौन से बताए थे, बाई कॉन्केव और प्लेनो कॉन्केव, इनकी स्टडी करेंगे हम। ठीक है, तो पहले मैं आपको कॉन्वेक्स और कॉन्केव के लिए जो sign convention वगैरह है या जो बेसिक टर्म्स है वो बता देता हूँ। देखो मैं सिम-, सब, अ, सबसे पहले क्या है कि बाई कॉन्वेक्स लेंस की बात कर रहा हूँ। ये है बाई कॉन्वेक्स लेंस और ये जो दूसरा लेंस मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ ये कौन सा है, बाई कॉन्केव लेंस। ये जो बाई कॉन्वेक्स लेंस है, आप क्या देख रहे हो कि ये दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस से बना हुआ है। तो दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस का जो कॉम्बिनेशन है उसी को हम क्या बोलते हैं, लेंस। तो ये कौन सा लेंस है, बाई कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, इसको सिंपल कॉन्वेक्स लेंस भी बोल देते हैं कई बार। तो ये जो लेंस है आप देख रहे हो कि ये दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस का कॉम्बिनेशन है। अगर मान लो कि लाइट ऑब्जेक्ट इधर रखा है और लाइट रेज लेफ्ट से राइट की तरफ जा रही है लेंस के ऊपर, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, लेफ्ट साइड में रखा है लेंस के, तो जो लाइट रेज जा रही होंगी लेंस की तरफ वो किधर से किधर जा रही होंगी, लेफ्ट से राइट की तरफ जा रही होंगी। तो लाइट रेज को पहले कौन सी सरफेस मिलेगी, ये वाली सरफेस मिलेगी, यहाँ से पहले रिफ्लेक्शन होगा। तो ये वाली जो सरफेस है, है ना, ये जो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, ये जिस स्फेयर का एक पार्ट होगी उस स्फेयर का सेंटर तो बोला जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर सी वन, और ये वाला जो पॉइंट है ये क्या हो गया, पोल, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या हो गई, radius of curvature R one.
आर वन क्यों बोला? इसको मैं फर्स्ट सरफेस कंसिडर कर रहा हूँ क्योंकि अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड में रखा हुआ है तो लाइट रेज पहले इसके ऊपर इंसिडेंट होंगी, फिर इससे रिफ्लेक्शन होगा, फिर दूसरी वाली सरफेस से रिफ्लेक्ट होके बाहर निकलेंगी। तो ये पहली सरफेस है, पहली सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी है? आर वन, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर कौन है? सी वन, ठीक है। इसी तरीके से जो दूसरी स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, ये जो दूसरी स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, ये जिस स्फेयर का एक पार्ट होगी उसका सेंटर क्या होगा? सी टू, और ये जो इसका मिड पॉइंट है, स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस का मिड पॉइंट है, इसको बोल देते हैं पोल पी टू। ये पी वन है, ये पी टू है। तो पी टू और सी टू के बीच का जो डिस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं? Radius of curvature R two बोलेंगे इसको, क्योंकि ये सेकंड सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर है। ये टर्म समझ में आई क्या? तो यहाँ पे जब भी आप लेंस यूज करोगे, क्योंकि उसमें दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस होंगी, तो उसमें आपको आर वन भी देखने को मिलेगा, are to भी देखने को मिलेगा। अब ये जो आर वन are to है, ये क्या है? इन दोनों सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर। अगर इनमें से कोई एक सरफेस प्लेन होती, मान लो कि इनमें से कोई एक सरफेस क्या प्लेन है, तो उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर फिर क्या होती? तो उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर लेते हैं इनफाइनाइट। क्यों? क्योंकि वो इनफाइनाइटली लार्ज किसी स्फेयर का एक छोटा सा पार्ट कंसिडर किया जा सकता है। प्लेन सरफेस को क्या मान सकते हैं? किसी इनफाइनाइट रेडियस के बहुत बड़े रेडियस के बहुत बड़े स्फेयर के एक छोटे से पार्ट की फॉर्म में कंसिडर किया जा सकता है। इसलिए अगर इनमें से कोई भी एक सरफेस प्लेन है तो उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर को क्या कंसिडर करना है? इनफाइनाइट। ठीक है, चलो ठीक। इसके बाद में देखो, ये जो सी वन और सी टू यहाँ पे देख रहे हो, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली जो लाइन होगी ना, इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ये वही प्रिंसिपल एक्सिस है जो हमने मिरर्स में पढ़ी थी, उसी तरीके से यहाँ पे भी अपन डिफाइन करेंगे। अच्छा, दोनों साइड में क्या होता है, लेंस के दोनों साइड में एक पॉइंट होता है जिसको हम बोलते हैं फोकस। फोकस कौन सा पॉइंट होता है? तो अगर लेंस के ऊपर लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट होती है, अगर लेंस के ऊपर लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट हो रही हो, तो रिफ्लेक्शन के बाद में आप क्या देखते हो कि एक पॉइंट से पास होती है और वो पॉइंट होता है फोकस। जितनी भी लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेंस के ऊपर इंसिडेंट होगी, रिफ्लेक्शन के बाद में कहाँ से पास होंगी? फोकस से पास होंगी। तो ये है फोकस, है ना। और अगर लाइट रेज इधर से आ रही होती तो ये इधर कन्वर्ज हो रही होती, तो जितना डिस्टेंस पे इधर है उतना ही डिस्टेंस पे इधर भी क्या होता, एक फोकस मार्क करना है अपन को। दोनों साइड में फोकस होता है। अगर लाइट रेज इधर से जा रही है तो ये इधर कन्वर्ज हो जाएंगी, इधर से आ रही होती तो इधर कन्वर्ज हो जाती। तो फोकस दोनों साइड में होगा और बराबर डिस्टेंस पे होगा। एक चीज और, इस लेंस के अंदर, है ना, इस लेंस के अंदर एक पॉइंट होता है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। क्या बोलते हैं उसको? ऑप्टिकल सेंटर। ये मैं ओ से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट होता है जिसके ऊपर अगर कोई भी लाइट रे इंसिडेंट होती है तो वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाती है, चाहे कॉन्वेक्स लेंस हो या कॉन्केव लेंस हो। ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट होगा हमेशा, ऑप्टिकल सेंटर हमेशा वो पॉइंट होगा जिसके ऊपर अगर लाइट रे इंसिडेंट हो गई तो वो बिना मुड़े सीधी चली जाएगी। मतलब जैसे ये वाला पॉइंट है तो इस पर अगर मैं कोई लाइट रे इंसिडेंट करता हूँ इस तरीके से तो ये मुड़ेगी नहीं, ये सीधी चली जाएगी लेंस से, है ना। इधर से आ रही होती तो भी सीधी चली जाती, इधर से आ रही होगी तो भी सीधी चली जाएगी। इसका मतलब ये जो ऑप्टिकल सेंटर है ये वो पॉइंट होता है जिसके ऊपर इंसिडेंट होने वाली light ray without deviation straight pass होती है। तो जब भी हम लेंस से रिलेटेड डायग्राम बनाएँगे तो ये रूल याद रखेंगे। इसमें दो रूल मेन काम आएँगे। एक तो अगर कोई भी लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेंस के ऊपर इंसिडेंट हो रही है तो वो फोकस से पास होगी, और दूसरा रूल कौन सा काम आएगा कि अगर कोई भी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है तो वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होगी। ठीक है, ये दो बातें याद रखनी है। अब देखो ये जो लाइट रेज है ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही थी इस लेंस के ऊपर, लेकिन इसने देखो इनको प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ मोड़ा है। देखो फोकस की तरफ मोड़ा है ना इसने, तो मतलब ये जो लेंस है इसको हम क्या बोलेंगे, कन्वर्जिंग लेंस बोलेंगे, क्योंकि ये लाइट रेज को हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ मोड़ के एक पॉइंट पे कन्वर्ज करने का काम करेगा, इकट्ठा करने का काम करेगा। ठीक है, अब ये तो हो गया कॉन्वेक्स लेंस। अब इसी तरीके से दूसरा जो लेंस है, है ना, इसमें एक दो टर्म और है, जैसे अपर्चर क्या होता है। अपर्चर का मतलब क्या है, जो साइज ऑफ द लेंस है उसको हम क्या बोलेंगे, अपर्चर। तो बस ये आपको बेसिक टर्म याद रखनी है। लेंस के दोनों साइड में क्या होंगे, दोनों साइड में ये क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है, दोनों स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस के लिए दोनों साइड में फोकस होगा। साथ ही P1 और P2 का यहाँ पे रोल नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जो रेफरेंस पॉइंट कंसिडर किया जाता है वो ऑप्टिकल सेंटर होता है। P1 P2 को अपन कंसिडर नहीं करते, पोल P1 और P2 को सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, बाकी इनका कोई रोल नहीं रहेगा। जब भी हम लेंस को स्टडी करेंगे तो आप क्या देखोगे कि हम ऑप्टिकल सेंटर से सारी की सारी डिस्टेंस मेजर कर रहे होंगे, हमको P1 P2 से मतलब नहीं होता इसमें, इसलिए P1 P2 तो सिर्फ समझाने के लिए लिखा है, बाकी ऑप्टिकल सेंटर मेन पॉइंट रहेगा इसमें, जहाँ से डिस्टेंसेज वगैरह मेजर की जाएँगी। ये कौन सा वाला लेंस है, ये है बाई कॉन्केव लेंस। इसमें भी दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है। देखो अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड में रखा है तो लेफ्ट साइड में रखे हुए ऑब्जेक्ट को पहले कौन सी वाली सरफेस मिलेगी, मतलब इधर से जब लाइट रे जा रही होंगी तो पहले ये वाली सरफेस मिलेगी। तो ये जो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, ये जिस स्फेयर का एक पार्ट है उसका सेंटर क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर C1। ये इसका मिड पॉइंट है, इसको P1 बोल देते हैं। अच्छा, इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को क्या बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर R। इसी तरीके से फिर लाइट रेज इस दूसरी सरफेस से पास होगी, तो ये जो दूसरी सरफेस है इसका जो सेंटर होगा उसको क्या बोलेंगे, centre of curvature C2, और ये हो गया पोल P2। P2 और C2 के बीच का डिस्टेंस क्या हो गया, radius of curvature R2। फिर C1 और C2 को ज्वाइन करने वाली लाइन को क्या बोलना है, प्रिंसिपल एक्सिस। ये हो गई प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, अच्छा इसमें भी फोकस वगैरह उसी तरीके से ही आपको रिप्रेजेंट करना है। जैसे अगर कोई भी लाइट रे, अगर लाइट रेज कॉन्केव लेंस के ऊपर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट होती हैं, तो क्योंकि ये लाइट रेज को डाइवर्स करने का काम करता है इसलिए लाइट रेज को डाइवर्स कर देगा, ये इधर चली जाएगी और ये वाली लाइट रे इधर चली जाएगी। लेकिन अगर मैं इन दोनों लाइट रेज को बैक ट्रेस करके देखता हूँ तो ये दोनों लाइट रेज मुझे एक पॉइंट से आती हुई अपीयर होंगी और वो पॉइंट कौन होगा, फोकस होगा। ठीक है ना, और इतना ही डिस्टेंस पे इधर भी फोकस आपको मार्क करना है, तो दोनों साइड में बराबर डिस्टेंस पे क्या होता है, फोकस होता है। अगर लाइट रेज इधर से जा रही होंगी तो ये इधर उनको डाइवर्स कर देगा, बैक ट्रेस करने पे यहाँ पे कन्वर्ज होती हुई अपीयर होंगी। अगर लाइट रेज इधर से आती तो ये इधर डाइवर्स कर देता और उनको बैक ट्रेस करने पे ये इस वाले फोकस के ऊपर कन्वर्ज होती हुई अपीयर होती। ठीक है ना, sign convention क्या यूज करना है इसमें, तो जितनी भी डिस्टेंस है वो आपको कहाँ से मेजर करनी है, ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करनी है। ऑप्टिकल सेंटर इसमें भी वही पॉइंट है, यहाँ बीच में एक पॉइंट होगा। ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट है जिसके ऊपर अगर कोई भी लाइट इंसिडेंट हो गया तो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाएगी। ये है ऑप्टिकल सेंटर, ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसको। तो जितनी भी डिस्टेंस आपको मेजर करनी है, चाहे कॉन्वेक्स लेंस हो या कॉन्केव लेंस हो, कहाँ से मेजर करोगे, ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में चल के कोई डिस्टेंस मेजर करोगे उसको क्या लेना है, पॉजिटिव। और इंसिडेंट रेज के अपोजिट डायरेक्शन में चल के अगर कोई भी डिस्टेंस मेजर करोगे तो उसको हमेशा नेगेटिव कंसिडर करना है। तो देख के बताओ कि यहाँ पे अगर मैं फोकस की डिस्टेंस को मेजर करने जाऊंगा तो क्या मुझे इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में चलना पड़ेगा? इसका मतलब कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकस क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। साथ ही radius of curvature R one की डिस्टेंस को मेजर करने के लिए भी आगे की तरफ ही चलना पड़ेगा, तो आर वन भी क्या होगा यहाँ पे, पॉजिटिव। और are to क्या होगा, are to को मेजर करने के लिए उल्टा आना पड़ेगा इधर इंसिडेंट रेज के अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये होगा नेगेटिव। ये तीनों बातें समझ में आई क्या? ये याद रखना है, न्यूमेरिकल्स वगैरह में सीधा यूज करेंगे। इसी तरीके से अगर मैं कॉन्केव लेंस के लिए चीज़ें डिफाइन करूं तो मैं देख रहा हूं कि जो इसमें पीछे वाला फोकस है ये काम आ रहा है, लाइट रेज बैक ट्रेस करने पे यहाँ से आती हुई अपीयर हो रही है ये, ठीक है ना, बैक ट्रेस करने पे इनको। तो ये वाला जो पॉइंट है ये फोकस है, और इसकी डिस्टेंस को मेजर करने के लिए अगर हमें चलना पड़े तो इंसिडेंट रेज के अपोजिट चलना पड़ेगा, इसलिए एफ की वैल्यू को क्या मानेंगे, नेगेटिव कंसिडर करना है। तो कॉन्केव लेंस के लिए फोकल लेंथ क्या होती है, नेगेटिव। फोकल लेंथ मतलब फोकस की ऑप्टिकल सेंटर से डिस्टेंस, जैसे ये वाली जो डिस्टेंस है ना इसको फोकल लेंथ बोलेंगे, फोकस की ऑप्टिकल सेंटर से डिस्टेंस, और इस वाली लेंथ को भी हम फोकल लेंथ बोलते हैं। तो लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से फोकस की जो डिस्टेंस होती है उसको क्या बोला जाता है, फोकल लेंथ। दोनों साइड में ये फोकल लेंथ बराबर डिस्टेंस पे मिलेगी, ऑप्टिकल सेंटर से जितना डिस्टेंस पे ये वाला फोकस है उतना ही डिस्टेंस पे इधर वाला फोकस होगा, ठीक है। फोकल लेंथ क्या रहेगी इसमें, नेगेटिव। अच्छा आर वन क्या रहेगा, तो आर वन भी नेगेटिव, क्योंकि इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के आर वन को मेजर करना पड़ेगा, तो R one is also negative. तीसरी चीज are to क्या रहेगा, ये फॉरवर्ड मेजर करना पड़ेगा, तो are to क्या रहेगा, पॉजिटिव। तीनों बातें समझ में आई क्या? तो ये न्यूमेरिकल्स में आपको सीधा वैल्यू सिंबल के साथ में पुट करनी होती है, तो ये याद ही कर लेना है कि अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो उसके लिए फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव सिंबल के साथ में पुट करेंगे। जब जब भी पुट करेंगे ना वैल्यू, अगर आपको बोल दिया कि ये कॉन्वेक्स लेंस है उसकी फोकल लेंथ इतनी है, ऑब्जेक्ट इतना डिस्टेंस पर रखा है, इमेज कितना डिस्टेंस पर बनेगी, तो आपको जब फोकल लेंथ की वैल्यू पुट करनी हो तो आपको कौन सा सिंबल लगाना है कॉन्वेक्स लेंस के लिए, पॉजिटिव। कॉन्केव लेंस की बात करें तो नेगेटिव सिंबल लगाएंगे। तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ पॉजिटिव, कॉन्केव के लिए फोकल लेंथ नेगेटिव। अच्छा आर वन are to का भी सिंबल है यहाँ पे। आर वन हमेशा उसी सिंबल के साथ में होगा जिस सिंबल के साथ में फोकल लेंथ होगी। अगर फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो आर वन भी पॉजिटिव ही मिलेगा आपको। जैसे कॉन्वेक्स लेंस के लिए focal length positive, R one भी पॉजिटिव, are to negative होगा। इसके लिए क्या होगा, कॉन्केव लेंस के लिए focal length negative, R one भी नेगेटिव और are to positive. तो ये sign convention याद रखेंगे, बिल्कुल आसान है एकदम, ठीक है।
अगर कोई भी डिस्टेंस इंसिडेंट रेज की डायरेक्शन में चल के मेजर कर रहे हो तब तो उसको पॉजिटिव कंसिडर करना है, और अगर इंसिडेंट रेज के अपोजिट डायरेक्शन में चल के कोई भी डिस्टेंस मेजर की जा रही है तो उसको हमेशा नेगेटिव कंसिडर करना है। अगर कोई भी डिस्टेंस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ, जैसे कोई हाइट मेजर कर रहे हो ऑब्जेक्ट की या इमेज की, तो अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ चल के कोई भी आप हाइट या डिस्टेंस मेजर कर रहे हो उसको पॉजिटिव लेना है। और अगर प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे की तरफ चल के कोई भी आप हाइट या डिस्टेंस मेजर कर रहे हो तो उसको आपको नेगेटिव कंसिडर करना है। तो ये sign convention हम याद रखेंगे। क्या याद रखना है? ये sign convention आपको याद रखना है क्योंकि इसी से हम कैलकुलेशंस करेंगे, सिंबल्स वगैरह यूज करेंगे ये।